हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे गेहूं के आटे और कच्चे आलू से बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा, चटपटा और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी नाश्ते की recipe, जो कि बहुत ही जल्दी झटपट पाँच मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। और ये बच्चों के लंच के लिए भी बनाकर दे सकते हैं, या कभी भी आपको हल्की फुल्की भूख लगी हो और चाय से कुछ चटपटा खाने का मन हो तो ये नाश्ता ज़रूर ट्राई करिएगा दोस्तों, आप सबको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए दोस्तों बनाते हैं। और दोस्तों इस नाश्ते को हम बहुत ही कम तेल में बनाएंगे, दो चम्मच तेल में बनाएंगे, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी नाश्ता है। तो चलिए दोस्तों, एक आलू को हमने छील लिया हुआ है अच्छे से और इसे कद्दूकस कर लेते हैं। कद्दूकस करके इसे अच्छे से धुल कर इसके पानी को अच्छे से निचोड़ लिया हुआ है। और चलिए दोस्तों, बाउल में डालेंगे एक कप गेहूं का आटा और आधा कप बेसन डालेंगे और इसमें दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे और इसमें एक बारीक कटी हुई प्याज डाल देते हैं। और इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी धनिया की पत्ती, आधा चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे और इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच चाट मसाला। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक सैसे मैगी का मसाला, इससे स्वाद बहुत ही बढ़िया आएगा। अगर आपके पास मैगी मसाला ना हो तो आप इसकी जगह पर गरम मसाला भी डाल सकते हैं। और इसमें डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार और पानी डाल देते हैं। तो पहले दोस्तों एक कप हमने पानी लिया हुआ है, तो पहले आधा कप पानी डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे। फिर ज़रूरत लगे तो हम दोबारा से उस आधे कप को पानी को डाल देंगे और इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो इसे मिक्स कर लेते हैं दोस्तों। और इसमें अभी और पानी लगेगा दोस्तों, तो फिर से हम इसमें पानी डालेंगे। तो फिर हमने एक कप पानी लिया है तो उसमें से आधा कप पानी डाला है और इसे मिक्स करेंगे। और ज़रूरत लगे तो हम वो भी पानी डालेंगे और नहीं लगेगा तो वो पानी नहीं डालेंगे। दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ी सी भी पसंद है तो प्लीज़ दोस्तों लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और प्यारा सा कमेंट ज़रूर करिएगा कि आपकी recipe कैसी लगी। अच्छे से फेंट लेंगे इसे। देखिए दोस्तों, तो हमने इसमें डेढ़ कप पानी का इस्तेमाल किया हुआ है और कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसे ही चाहिए हमें। दो चम्मच तेल हमने पैन में डाला है, तेल गर्म हो गया है। तो दोस्तों इसे मीडियम यानी मीडियम टू लो फ्लेम पे ही इसे हम अच्छे से सेकेंगे और एक एक चम्मच इसमें डालेंगे बेटर को और अच्छे से इसका शेप दे देंगे। और इस पर कच्चे आलू जो हमने कद्दूकस करके रखा था ना, इसे अच्छे से फैला देंगे इस पर इस तरीके से। और दोनों नाश्ते पर हम इसे फैला देंगे और इसी प्रोसेस से हम सारे नाश्ते को बनाएंगे। और इसमें थोड़ी सी धनिया की पत्ती डाल देते हैं ताकि देखने में हमारा नाश्ता बहुत ही ज़्यादा यूनिक लगे। और थोड़ी सी हम चिली फ्लेक्स डाल देते हैं। देखिए दोस्तों इसका लुक कितना बढ़िया आ रहा है, बहुत सुंदर दिख रहा है ना। तो एक साइड जब ये सिक जाए तो दूसरी साइड इसे हम पलट लेंगे। देखिए दोस्तों, ये Nashta ना बहुत जल्दी बनता है दोस्तों और खाने में बहुत ही ज़्यादा चटपटा लगता है। बच्चे तो बनाते ही चट कर जाते हैं, इतनी ज़्यादा ये स्वादिष्ट लगती है और हेल्दी बहुत ज़्यादा है क्योंकि हमने इसे दो चम्मच तेल में बनाया हुआ है। तो अगर आप भी तेल खाना पसंद नहीं करते हैं तो इस तरीके से ये Nashta बनाएंगे ना तो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो इसे उलटते पुलटते हुए अच्छा सा कलर गोल्डन आने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे, यानी इसे सेंक लेंगे। तो चलिए इसे निकाल लेते हैं और आपको दिखाते हैं कि हमारा Nashta कैसा बना है। तो ये देखिए दोस्तों, बहुत ही चटपटा, बहुत ही कुरकुरा, बहुत ही स्वादिष्ट Nashta बनकर तैयार हो गया है दोस्तों। तो देख सकते हैं दोस्तों, आप इसे अपने मनपसंद चटनी या चाय के साथ खाइए, इंजॉय करिए दोस्तों। धन्यवाद, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।